मॉर्निंग बच्चों, आज हम यूनिट वन का लास्ट टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं, जो है transgenic plants. ये हम पढ़ रहे थे पेपर थ्री, जो है biotechnology and utilization of plants. उसकी यूनिट वन के हम सारे टॉपिक पढ़ चुके हैं और इन सारों के, सारे टॉपिक्स के नोट्स भी आपको दे दिए गए हैं। आज हम पढ़ेंगे लास्ट टॉपिक, जो कि है transgenic plants. Transgenic plant जो शब्द है वो क्या बता रहा है, पहले हम देखते हैं। अगर हम इसका संधि विच्छेद करें तो हम समझेंगे ट्रांस एंड जीन, मतलब ऐसे प्लांट्स जिसके अंदर कोई ट्रांस जीन आ गया है। ट्रांस जीन का मतलब होता है फॉरेन जीन। फॉरेन जीन मतलब ऐसा जीन जो कि उस पर्टिकुलर प्लांट से संबंधित नहीं है। हो सकता है वो किसी अन्य स्पीशीज़ से हो या फिर दूसरे जीनस से हो या फिर दूसरे किंगडम से हो। तो ये सेम प्लांट का नहीं हो गया, किसी दूसरे प्लांट का जीन इसमें आ गया है। So transgenic plants are plants that have that have had their genomes modified through genetic engineering technique by the addition of a foreign gene. इसमें बताया गया है कि transgenic plants ऐसे पादप होते हैं जिनके जीनोम को जेनेटिक इंजीनियरिंग के द्वारा मॉडिफाइड किया गया है। कैसे मॉडिफाइड किया गया है? इनके जीनोम में एक फॉरेन जीन को ऐड करके इनके जीन को मॉडिफाइड, इनके जीनोम को मॉडिफाइड किया गया है। A foreign gene inserted into a plant can be of a different species or even kingdom. आप जानते हैं कि क्लासिफिकेशन के बहुत सारी हायरार्की होती है जो किंगडम से लेके स्पीशीज़ तक आती है, मतलब जगत से लेके जाति तक आप बहुत सारे लेवल्स होते हैं। तो इसमें एक स्पी-, अलग स्पीशीज़ का भी हो सकता है, अलग किंगडम का भी हो सकता है। क्या? Foreign gene. The first transgenic plant was developed through the insertion of N P T second bacterial antibiotic resistant gene into tobacco. यहाँ पे कुछ हिस्टोरिकल पोर्शन दिया गया है जिसमें बताया गया है कि पहला transgenic plant बनाया गया था तंबाकू का, और उसमें कौन सा जीन ऐड किया गया था? उसमें बैक्टीरिया का एक जीन है जिसका नाम है एन पी टी सेकेंड, जो कि एंटीबायोटिक रेजिस्टेंट का जीन है, उसे ऐड किया गया था। The main purpose is the in the production of transgenic plants is to produce crops which have ideal traits, quality and high yield. तो अगर हमारा पहला दिमाग में क्वेश्चन ये आना चाहिए कि transgenic plants की आवश्यकता क्या है, तो ऑफकोर्स आपको ऐसा फील होगा कि हमारे जो नेचुरल या प्राकृतिक प्लांट्स है उसमें कुछ ना कुछ प्रॉब्लम है जिसकी वजह से transgenic plants की को बनाने की आवश्यकता हमें हुई। आ, इसका मतलब ये है कि transgenic plants जो नेचुरल प्लांट्स है उससे अधिक आइडियल ट्रेट्स वाले, अच्छी क्वालिटी वाले और हाई यील्ड वाले होते हैं।
Then what is the method of preparation of transgenic plants. अगर हम उसके मेथड की बात करें तो इसमें कुछ मुख्य जो स्टेप्स होते हैं वो आपको स्क्रीन पे दिख रहे हैं। यही एक सिंपल से स्टेप्स है। पहला स्टेप है the novel transgene is identified and isolated. पहली बात तो यह है कि हमें पता होना चाहिए कि हमें किस जीन की उस प्लांट में आवश्यकता है और उस ट्रांसजीन को हमें इस आइडेंटिफाइड मतलब उसकी पहचान की जाए तथा उसको आइसोलेट किया जाए उस पर्टिकुलर ऑर्गेनिज्म से जहाँ से उसको जीन, जिसमें वो जीन पाया जाता है। सेकंड, अगर आपने जेनेटिक इंजीनियरिंग पढ़ी है अब तक तो उससे आप समझ चुके हैं कि जेनेटिक इंजीनियरिंग का जो मेन मेथड है वो लगभग सब में सेम ही होता है कि किसी एक से जीन निकाला, उस जीन की फिर हमने क्लोनिंग की, then cloning करने के बाद में उस जीन के जब बहुत सारे क्लोन्स हमको प्राप्त हो गए। क्लोनिंग कैसे करी, मैंने बताया था क्लोनिंग का मतलब होता है फ़ोटोकॉपी करना। तो फ़ोटोकॉपी कैसे की गई कि उसको आपने वेक्टर में डाला, फिर वेक्टर के साथ में वो जीन मल्टीप्लाई किया और उसके बाद में फिर उस टारगेट जीन को हमने एक प्रोसेस आपको पढ़ाई थी जेनेटिक ट्रांसफॉर्मेशन, तो उस टारगेट जीन को अपने किसी प्लांट में ट्रांसफ़र करना ट्रांसफॉर्मेशन के द्वारा। Then उसके बाद में नेक्स्ट मेथड था selection of a transgenic plant. अब यहाँ पे क्या इंपॉर्टेंट चीज़ इसलिए बताई गई है क्योंकि आपका जो जीन है, जो भी ट्रांस जीन है, वो जिस पादप में आप ट्रांसफ़र करना चाहते हैं उसमें ट्रांसफ़र हुआ है या नहीं, तो उसके लिए कुछ सेलेक्टेबल मार्कर्स काम में लिए जाते हैं जिसके द्वारा उनका सिलेक्शन किया जाता है। Then last one is regeneration of the transgenic plant by the process of plant tissue culture. आप यूनिट टू में प्लांट टिश्यू कल्चर डिटेल में पढ़ने वाले हैं। तो यह एक विधि है जिसके अंतर्गत किसी पादप कोशिका अथवा पादप ऊतक से संपूर्ण पादप को प्राप्त किया जा सकता है। तो ये बात हुई, ये हैं पांच स्टेप्स। वापस रिपीट करते हैं। पहला है ट्रांसजीन को पहचानना और उसको आइसोलेट करना। दूसरा है उसकी क्लोनिंग करके बहुत सारे ट्रांसजीन को मेंटेन करना। Then है ट्रांसजीन को पादप कोशिका के अंदर ट्रांसफॉर्मेशन के द्वारा डालना। ट्रांसफॉर्मेशन की हमने सारी तकनीकें पढ़ी है। उसके बाद में selection of transgenic plants and then regeneration of the transgenic plants by the process of plant tissue culture. तो ये पांच स्टेप आपको याद रखने हैं। डायग्राम द्वारा समझें हम तो आप देख रहे हैं सबसे पहले जीवाणु से हमने ट्रांसजीन को आइसोलेट किया, या आप देख रहे हैं डीएनए एक्सट्रैक्शन एंड आइसोलेशन। फिर इस ट्रांसजीन की हमने क्लोनिंग करी। क्लोनिंग कैसे करी हम जानते हैं, इसको हम वेक्टर में ट्रांसफ़र करके, ये जो ब्लू कलर का ये ट्रांसजीन है और जो इसमें येलो कलर का है वो उसकी क्लोनिंग वेक्टर्स के जीन है। तो यहाँ हमने उसका उसकी क्लोनिंग करी। क्लोनिंग करने के बाद में उसका हमने ट्रांसफॉर्मेशन किया। ट्रांसफॉर्मेशन क्या होता है? किसी फॉरेन जीन को किसी ऑर्गेनिज्म में ट्रांसफ़र करना is called transformation. उसके बाद में पादप कोशिका आपको ग्रीन कलर की नज़र आ रही है, इसमें उसे ट्रांसफ़र किया। और बाद में यहाँ पे सिलेक्शन वाला मेथड बताया नहीं है, लेकिन सिलेक्शन आप ऑटोमेटिकली आप जो पेट्री प्लेट देख रहे हैं इस पर वही पादप कोशिका ग्रो हम यहाँ पे हम सिलेक्शन कर सकते हैं आसानी से किसी भी सेलेक्टेबल मार्कर के द्वारा। सेलेक्टेबल मार्कर क्या होते हैं वो मैं आपको ऑलरेडी बता चुकी हूँ अपने प्रीवियस लेक्चर्स में। उसके बाद जो पादप कोशिका हमको ट्रांसफॉर्मेशन के बाद प्राप्त हुई उसे हम पादप ऊतक संवर्धन या प्लांट टिश्यू कल्चर के द्वारा वापस नए प्लांट्स प्लांट बनाने में काम में ले सकते हैं। तो इस प्रकार से ये पूरी जो मेथड है ये बताता है कि किस प्रकार से transgenic plants का निर्माण किया जाता है। नेक्स्ट है कि हम transgenic plants का निर्माण करते क्यों हैं, ऐसे कौन-कौन सी एप्लीकेशंस है transgenic plant के। बेटा एक चीज़ मैं आपको क्लियर कर दूं कि यहाँ पे मैंने आपको जो पांच स्टेप बताए हैं, अगर आपको पूछा जाए कि how to create transgenic plant, मतलब transgenic plants को डेवलप कैसे किया जाता है, तो आपको ये पांचों स्टेप थोड़े-थोड़े बताने पड़ेंगे। तो इस प्रकार से आप इसको, इसमें आपको थोड़ा बहुत ट्रांसफॉर्मेशन भी बताना पड़ेगा क्या होता है, प्लांट टिश्यू कल्चर भी बताना पड़ेगा, आइसोलेशन ऑफ डीएनए बताना पड़ेगा, क्लोनिंग के बारे में बताना पड़ेगा। तो कुल मिला के जो पांच स्टेप है इनको आपको थोड़ा-थोड़ा बताना पड़ेगा। जो ऊपर वाले चार स्टेप हैं इनके बारे में आपको थोड़ा मैं बता चुकी हूँ, और जो पांचवा है प्लांट टिश्यू कल्चर, इसके बारे में हम यूनिट टू में पढ़ने वाले हैं। तो अभी हम जो पढ़ेंगे वो है एप्लीकेशन ऑफ transgenic plant, कि इनकी उपयोगिता क्या है। तो इसकी वैसे तो हर बुक में बहुत सारी उपयोगिता दे रखी है, पर हमने उन सारी उपयोगिताओं को तीन पॉइंट में उनको समराइज़ कर दिया है। कैसे? पहला पॉइंट है रेजिस्टेंस। रेजिस्टेंस का मतलब होता है रोग प्रति, रोग प्रतिरोधक क्षमता। तो अगर सॉरी रेजिस्टेंस का मतलब होता है प्रतिरोधकता, किसी भी चीज़ से आपको उसको प्रतिरोध कर पाएँ तो उसे हम कहते हैं रेजिस्टेंस। तो यहाँ पे रेजिस्टेंस किस किस से कर सकता है plant? Biotic and abiotic stresses. Biotic मतलब जैविक और एबायोटिक मतलब अजैविक। विभिन्न प्रकार के स्ट्रेसेस पादप को झेलने पड़ते हैं। बायोटिक का मतलब होता है कि जैसे कोई कीड़े हैं, कोई पेस्ट होते हैं, या ऐसे कोई जानवर जो कि पादप को नुकसान करते हैं, वो होते हैं बायोटिक स्ट्रेसेस। एबायोटिक में जैसे सैलिनिटी है, मतलब अगर लवणीयता ज़्यादा है या आर्द्रता ज़्यादा है या और भी ऐसी कुछ प्रॉब्लम्स है तो उसे हम कहते हैं एबायोटिक स्ट्रेसेस। हर्बिसाइड्स, आप जानते हैं कि क्रॉप्स के साथ में बहुत सारे हर्ब्स भी उग जाते हैं, उन हर्ब्स को रोकने के लिए हर्बिसाइड काम में लिए जाते हैं। और इन हर्बिसाइड्स की वजह से कई बार जो हमारा इम्पॉर्टेंट जो क्रॉप प्लांट है वह भी डैमेज हो जाता है या उसके उसे भी नुकसान हो जाता है। तो इस तरीके से यदि क्रॉप में हम जानते हैं कि डाइकॉट्स में ही ज़्यादा प्रॉब्लम आती है, क्योंकि मोनोकॉट्स के साथ में तो इतनी दिक्कत नहीं आती हर्बिसाइड्स की, पर डाइकॉट्स में दिक्कत आती है, तो वहाँ पे हमें हर्बिसाइड रेजिस्टेंस डेवलप करना इंपॉर्टेंट है। तो पहला पॉइंट क्या हुआ? रेजिस्टेंस। अब ये तो बात हो गई प्रतिरोधकता की, लेकिन हमको सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ क्या है कि हमें यील्ड ज़्यादा चाहिए कि अगर हम गेहूँ उगा रहे हैं तो हमें अधिक मात्रा में गेहूँ प्राप्त हो, या जो भी हम फसल उगा रहे हैं उसकी मात्रा हमें अधिक प्राप्त हो, तो उसके लिए भी हम इसमें जेनेटिक इंजीनियरिंग काम में ले सकते हैं, transgenic plants बना सकते हैं। दूसरी बात, अगर मात्रा ज़्यादा प्राप्त हो रही है लेकिन वो मात्रा अच्छी क्वालिटी की होनी चाहिए, क्वालिटी मेंटेन सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि यील्ड एंड क्वालिटी। तो क्रॉप प्लांट कैसा होना चाहिए, पहले बात रेजिस्टेंस भी होना चाहिए उसके अंदर, उसकी क्वालिटी भी अच्छी होनी चाहिए, या फिर उसमें उसकी यील्ड भी अच्छी होनी चाहिए, मात्रा भी अच्छी होनी चाहिए। ये तो बात हुई क्रॉप प्लांट्स की। लेकिन कई बार ऐसा होता है कि हाँ, ये भी एक बहुत महत्वपूर्ण इसका एप्लीकेशन है कि plant transgenic plants are used as bioreactors. Bioreactors क्या होते हैं? बायो मतलब बायोलॉजिकल ऑर्गेनिज्म, रिएक्टर्स मतलब आर यूज्ड एज रिएक्टर्स। कैसे कि यहाँ पे हम विभिन्न प्रकार के कुछ ऐसे प्रोटीन्स होते हैं जो कि प्लांट्स से हमें प्राप्त होते हैं। मैंने आपको बताया था लास्ट टाइम पे, जिसमें मैंने बताया था कि इमोबिलाइजेशन, इलिसिटेशन की हम उन उन पर्टिकुलर प्रोटीन्स को प्राप्त करने के लिए उन प्लांट को इन विट्रो कंडीशन में उन पादप कोशिकाओं को मेंटेन करते हैं और उनसे वो पर्टिकुलर उत्पाद जो भी सेकेंडरी मेटाबोलाइट है या प्रोटीन्स है वो सब हम प्राप्त करते रहते हैं। तो इसमें यही बताया गया है कि transgenic plants को एज ए बायोरिएक्टर्स काम में लेके विभिन्न प्रकार के महत्वपूर्ण उत्पाद प्राप्त किए जा सकते हैं। तो ये भी हम इन तीनों के हम कुछ कुछ एग्जाम्पल्स आगे बढ़ेंगे ताकि आपको क्लियरली समझ पाए इन तीनों बिंदुओं को। तो पहला जो हमारा था resistance to biotic and abiotic stress, और साथ में हर्बिसाइड भी आप ऐड कर सकते हैं। बायोटिक स्ट्रेस मतलब इसमें होता है कि किसी प्रकार के लिविंग ऑर्गेनिज्म से अगर पादप को खतरा है तो उसे हम कहते हैं बायोटिक या जैविक stress. Crop plants are incorporated with disease resistant gene to confer resistance toward this pathogenic these pathogenic diseases. इसका सबसे महत्वपूर्ण, जिसे आपको ध्यान है कि कोई जो जिससे खतरा होता है क्रॉप प्लांट को, तो वो कोई जीवाणु हो सकता है, कोई विषाणु हो सकता है या फिर कोई कीट हो सकता है। तो these can it can be a pest, it can be a bacteria और it can be a virus. So इसका जो सबसे महत्वपूर्ण एग्जाम्पल है वो है बीटी कॉटन। बीटी कॉटन को आगे हम डिटेल में पढ़ेंगे, इससे आपको समझना भी पड़ेगा कि बीटी कॉटन क्या होती है, इसका नाम बीटी क्यों रखा गया है, तो ये हम आगे पढ़ेंगे इसका उदाहरण बायोटिक स्ट्रेस का। इसी प्रकार से एबायोटिक स्ट्रेस, मैंने आपको बताया था कि एबायोटिक स्ट्रेस होता है कि ड्रॉट है मतलब सूखा है या फिर सैलिनिटी लवणीयता है या फिर एक्सट्रीम टेम्परेचर है तो वहाँ होता है एबायोटिक स्ट्रेस। एबायोटिक स्ट्रेस को रोकने के लिए बहुत सारे ऑस्मो प्रोटेक्टेंट्स काम में लिए जाते हैं। ऑस्मो प्रोटेक्टेंट्स मतलब होते हैं कि ऐसे पदार्थ जो कि उसके कोशिका के ऑस्मोटिक बैलेंस को मेंटेन करके रखते हैं। इनके मुख्य उदाहरण है प्रोलीन, पॉलीऑल्स मतलब विभिन्न प्रकार के जो अल्कोहल्स होते हैं, जैसे सॉर्बिटॉल, मैनिटॉल वगैरह, ग्लाइसिन, बीटेन, तो ये ऐसे कुछ कंपाउंड है जो कि ऑस्मो प्रोटेक्टेंट की तरह काम में लेते, काम में आते हैं और ये सैलिनिटी या फिर जो भी एबायोटिक स्ट्रेस है उसमें उसको रोकने में बहुत हेल्पफुल होते हैं। तो अगर इन जो उत्पाद जो कि इसको रोकते हैं एबायोटिक स्ट्रेस को, उनको हम ट्रांसफ़र कर दें किसी प्लांट के अंदर, तो वो स्ट्रेस रेजिस्टेंस उसको प्रोवाइड कर देगा। अब हम बात करते हैं सबसे पहले बीटी कॉटन की। बीटी वर्ड जो आया है वो आया है बैसिलस थ्यूरिनजिएंसिस से। अब बैसिलस थ्यूरिनजिएंसिस क्या होता है? यह एक बैक्टीरिया है, तो B for bacillus and T for thuringiensis. तो bacillus thuringiensis is a bacteria जो कि क्या करता है, एक टॉक्सिन का निर्माण करता है जिसे हम कहते हैं बीटी टॉक्सिन। ओके, और ये जो बीटी टॉक्सिन है, यदि इसे कोई लेपिडोप्टेरियन इंसेक्ट, मतलब ज़्यादातर जो इंसेक्ट होते हैं जो कि कॉटन पर अटैक करते हैं वो सब इसी में आते हैं लेपिडोप्टेरियन। तो जो भी लेपिडोप्टेरियन इंसेक्ट्स होते हैं उनको उनको अटैक करके उनको ख़त्म कर देता है। तो इस प्रकार से समझे आप कि एक बैक्टीरिया के एक जीन ने ऐसा कोई टॉक्सिन बनाया जिसका नाम है बीटी टॉक्सिन, और ये टॉक्सिन किसी बैक्टीरिया को, किसी पेस्ट को नष्ट कर रहा है। तो क्यों ना यह जीन हम कॉटन में ट्रांसफ़र कर दें, और इस जीन के कारण कॉटन भी क्या करेगा, वही टॉक्सिन बनाएगा जो कि उस पेस्ट को नष्ट करेगा। तो जैसे ही उस पेस्ट मतलब उस कीट ने उस पर अटैक किया कॉटन के प्लांट पे, और उस कॉटन के प्लांट में यदि बीटी टॉक्सिन बन रहा है तो वो क्या करेगा, उस कीट को नष्ट कर देगा और इस प्रकार से आपकी जो क्रॉप है वो बच जाएगी। तो इसी कारण बीटी कॉटन बनाया गया। बीटी कॉटन बहुत कंट्रोवर्शियल भी रहा है क्योंकि कमर्शियली जब इसको बाहर मार्केट में लाया गया तो कई लोगों ने इसको अपोज भी किया क्योंकि इथिकली ये सही नहीं है। आगे आप जब पढ़ेंगे डिटेल में तो आपको समझ में आएगा कि इथिकली भी चीज़ों को सही होना आवश्यक होता है। तो इस प्रकार से जिस प्रकार से बीटी कॉटन बनाया गया, वैसे ही बहुत सारे BT vegetables like tomato, potato, BT maize, rice, fibre इत्यादि भी बनाए गए थे। लेकिन सबसे पहले क्योंकि कॉटन बनाया गया था इसलिए बीटी कॉटन काफ़ी फेमस है। तो ये बात हुई इंसेक्ट रेजिस्टेंस कॉटन की।
उसके बाद में मैंने आपको बताया था एबायोटिक स्ट्रेस तो यहाँ पे सिर्फ हमने कुछ एग्जांपल्स लिए हैं टोबैको, जैसे टोबैको के अंदर आपको आगे दे रखा है कि किस कंपाउंड को बनाने के लिए जीन ट्रांसफ़र किया था। कंपाउंड था मैनिटॉल, और कौन सा जीन था? जीन था मैनिटॉल वन फॉस्फेट डिहाइड्रोजिनेज को बनाने वाला जीन, और यह कहाँ से लिया गया था? इकोलाई से लिया गया था। और स्ट्रेस किस, कौन से स्ट्रेस को कम करता है ये? ये करता है सेलिनिटी के स्ट्रेस को कम। तो इसी प्रकार से हमने विभिन्न प्रकार के जीनों के नाम और साथ में वे वे कौन से उत्पाद को बनाते हैं और किस प्रकार के स्ट्रेस को कम करते हैं वो दिखाया है। अब नेक्स्ट है, मैंने ये पहली चीज़ होगी रेजिस्टेंस वाली जिसका हमने उदाहरण लिया। अब दूसरा मैंने आपको बताया था क्रॉप यील्ड एंड क्वालिटी। आप देखिए जो हमने एप्लीकेशन पढ़े थे, सेकंड वाला जो है क्रॉप यील्ड, मतलब मात्रा अधिक हो और क्वालिटी अच्छी हो। तो यहाँ पे भी हम कुछ कॉमन उदाहरण लेते हैं। इसका सबसे महत्वपूर्ण उदाहरण है गोल्डन राइस। गोल्डन राइस आगे मैं आपको बताऊंगी, समझाऊंगी अच्छे से। सो ये गोल्डन राइस बेसिकली ऐसे राइस होते हैं जो कि न्यूट्रिशन मतलब उनकी क्वालिटी को इम्प्रूव किया गया है ताकि ये लोगों को बहुत फ़ायदा पहुंचाए। नेक्स्ट है फ्लेवर सेवर टमाटो। ये ऐसे टमाटर होते हैं जो कि लंबे टाइम तक हम स्टोर करके रख सकते हैं, उसे हम कहते हैं फ्लेवर सेवर टमाटो। तो ये दोनों एग्जाम्पल हम आगे लेंगे कि क्रॉप की क्वालिटी कैसे हम बढ़ा सकते हैं जेनेटिक इंजीनियरिंग के द्वारा। तो देखिए ये एक महत्वपूर्ण transgenic plants है जिसका नाम है गोल्डन राइस। आप यहाँ पे पिक्चर में देख सकते हैं कि एक wild type rice white colour का है, जबकि गोल्डन राइस आपको हल्के से ब्राउनिश कलर के नज़र आ रहे हैं। तो इसमें राइस का कलर तो चेंज हुआ है, लेकिन इसमें और क्या चीज़ें चेंज हुई है वो हम देखते हैं। देखिए बेटा, मेन इस राइस को डेवलप करने की आवश्यकता क्यों हुई? आप जानते हैं कि विश्व की बहुत सी ऐसी जनसंख्या है जो कि as a main food component rice पे डिपेंडेंट है। अगर हम भारत की बात करें तो हमारे जितने भी कोस्टल एरिया हैं वहाँ पे अधिकांशतया लोग मेनली राइस पे डिपेंडेंट है। तो लेकिन राइस आप जानते हैं कि इसमें सिर्फ कार्बोहाइड्रेट पाया जाता है नेचुरली। तो इस कारण जो बच्चे राइस ही राइस पे डिपेंडेंट थे उन बच्चों में आ, क्या पाया गया, विटामिन ए की कमी पाई गई। इसकी वजह से उनकी आंखों की रोशनी चली जाती थी या फिर इतनी आंखों की रोशनी में काफ़ी प्रॉब्लम होती थी। तो ऐसा राइस डेवलप किया गया कि उनको राइस में ही विटामिन ए भी मिल जाए। आप जानते हैं कि विटामिन ए हमारी बॉडी में नहीं बनता है, इसे हमें बाहर से एज ए सप्लीमेंट लेना पड़ता है। पर जो राइस पे डिपेंडेंट है जो भी एरियाज़, वहाँ पे विटामिन ए की कमी पाई जाती है। तो उन्होंने राइस को ही विटामिन ए का सोर्स बनाने के लिए जेनेटिक इंजीनियरिंग को काम में किया, काम में लिया और ट्रांसजेनिक राइस बनाए। अब उन्होंने कैसे बनाया? The rice grain जो होता है इसमें तीन बेसिकली तीन जीन्स को ट्रांसफ़र किया गया, लेकिन ये जो तीन जीन्स थे ये दो ऑर्गेनिज्म से ट्रांसफ़र किए गए। अब जीन का नाम मैं आपको बता देती हूँ, आपको याद करना होगा ये। पहला जीन था P S Y P S Y का पी लिया गया है फाइटिन और एस वाई लिया गया है सिंथेस। तो फाइटिन सिंथेस से पहला जीन लिया गया था, मतलब फाइटिन फाइटिन सिंथेस को बनाने वाला जीन पहला जीन था। दूसरा था L C Y, L C Y gene था lycopene beta cyclase, L for lycopene and C Y for beta cyclase. ये दोनों जीन लिए गए थे किससे? डैफोडिल से, एक प्लांट है डैफोडिल, वहाँ से इसे लिया गया था। तीसरा जीन जो था उसका नाम था सी आर टी वन। ये इसका ये काम करता है फाइटिन डीएस्टरेज का, डीसैचुरेज का। इसे लिया गया था एक बैक्टीरिया से जिसका नाम था इरविनिया यूरिडोवोरा। आपको ये सब चीज़ें याद करनी होगी कि तीन जीन थे, तीन जीन में से दो जीन लिया गए थे डैफोडिल से और तीसरा जीन लिया गया था सॉइल बैक्टीरिया इरविनिया यूरिडोवोरा से। और इन तीनों के नाम भी आपको याद करने पड़ेंगे और ये कि, किस एंजाइम को बनाते हैं वो भी आपको याद करना पड़ेगा। Phytin synthase, lycopene beta cyclase and phytin desaturase. Okay, अब आगे हम देखते हैं कि किस प्रकार से इसने विटामिन ए को बनाया। यहाँ पे देखिए एक पाथवे होता है जिसमें आपको मैंने एक केमिकल पाथवे बताया है कि नॉर्मली आईपीपी से हमें प्राप्त होता है जिरानाइल जिरानाइल डाइफॉस्फेट, लेकिन हमारे बॉडी में क्योंकि जो सॉरी राइस में क्योंकि फाइटिन सिंथेज और फाइटिन डिसैचुरेज नहीं पाई, लेकिन जब उसमें ट्रांसफ़र किए गए तो क्या हुआ, जिरानाइल जिरानाइल डाइफॉस्फेट फाइटिन सिंथेज के कारण कन्वर्ट हुआ फाइटिन में, और फाइटिन फाइटिन डिसैचुरेज ये एंजाइम भी आपको ध्यान है कि यहाँ ट्रांसफ़र किया गया था के कारण कन्वर्ट हुआ लाइकोपीन में, और लाइकोपीन बीटा साइक्लेज ये तीनों एंजाइम दे रखे हैं। जो फाइटिन डिसैचुरेज एंजाइम है यही दोनों कार्य करता है, जिसमें कैरोटीन डिसैचुरेज भी का, का कार्य भी यही करता है। तो बेसिकली तीनों एंजाइम के कारण हमें क्या प्राप्त हुआ, बीटा कैरोटीन। और बीटा कैरोटीन क्या होता है, विटामिन ए का प्रीकर्सर होता है। तो इस प्रकार से हमें विटामिन ए प्राप्त हो जाता है इन तीन एंजाइम्स के ट्रांसफ़र के कारण, और हमें जो राइस प्राप्त होता है वो कहलाता है गोल्डन राइस। तो इस प्रकार से गोल्डन राइस बहुत ही महत्वपूर्ण रहा। हालांकि इसका एक ड्रॉबैक भी है कि गोल्डन राइस को लोगों ने पसंद नहीं किया था इसके कलर के कारण, क्योंकि लोगों को वाइट राइस खाने की हैबिट है तो उन्हें ये इस कलर के राइस पसंद नहीं आए थे। अब नेक्स्ट हम जो पढ़ रहे थे वो था फ्लेवर सेवर टमाटो। फ्लेवर का मतलब होता है कि आप जानते हैं फ्लेवर मतलब जो टेस्ट रहता है, सेवर मतलब उसको अधिक समय तक आप स्टोर कर सकते हैं। आप जानते हैं कि टमाटर को हम ज़्यादा टाइम तक स्टोर नहीं कर सकते, परंतु ऐसे टमाटर प्रोड्यूस किए गए जिसमें कि एक जीन जिसका नाम है ए सी सी डी एमिनेज।
इसको काम में लिया गया। एंड क्योंकि यह जीन जो होता है, अब बेसिकली आप जानते हैं कि इथाइलिन के प्रोडक्शन के कारण कोई सब्जी या फिर कोई भी वेजिटेबल क्या होती है, वो आगे पकती है या फिर और ज़्यादा उसमें कुछ जो सड़ना हम बोलते हैं प्रोसेस शुरू होती है उसके पकने की, राइपनिंग की। तो यहाँ पे क्या हो रहा है कि अगर हम उसकी राइपनिंग को रोक दें तो इथाइलिन के प्रोडक्शन को रोक के हम उसकी राइपनिंग को रोकते हैं। तो क्यों ना हम ए सी सी डी एम एक एंजाइम है जो कि इथाइलिन के प्रोडक्शन में काम में आता है, इस एंजाइम के प्रोडक्शन को अगर हम रोक दें एंटीसेंस टेक्नोलॉजी के द्वारा तो हम आ, क्या प्राप्त कर सकते हैं, ऐसे टमाटर प्राप्त कर सकते हैं जो कि लंबे टाइम तक स्टोर किए जा सकते हैं। तो इस प्रकार से हमें क्या प्राप्त हुआ, फ्लेवर सेवर टमाटो। अब लास्ट जो था अपना एप्लीकेशन वो क्या था, transgenic plants as bioreactors for recombinant proteins. यहाँ पे मैंने बताया था इनको एज अ फैक्ट्री काम में लिया जाए आ, कुछ महत्वपूर्ण प्रोटीन्स या महत्वपूर्ण उत्पाद प्राप्त करने के लिए। Products yield from recombinant proteins using mammalian expression system are low and expensive, while bacteria system is incapable of post translation modification. अब पहली बात देखिए, इस लाइन में क्या बताया गया है, ये बताया गया है कि क्यों आवश्यकता हुई transgenic plants को एज अ प्लांट्स को एज अ बायोरिएक्टर काम में लेने के लिए, क्योंकि आप बैक्टीरिया को भी काम में ले सकते थे अगर आपको प्रोडक्शन करना है तो, आप एनिमल्स को भी काम में ले सकते थे, पर क्योंकि उनके कुछ ड्रॉबैक है, जैसे कि अगर हम एनिमल्स को काम में लें तो मैमेलियन एक्सप्रेशन सिस्टम जो होता है उसका जो प्रोडक्ट्स बहुत कम प्राप्त होते हैं। बैक्टीरिया से तो प्रोडक्ट अच्छे अच्छे प्राप्त होते हैं, लेकिन मैमेलियन जो सिस्टम है एनिमल से, एनिमल सेल से प्रोडक्ट ज़्यादा प्राप्त नहीं होते। और बैक्टीरिया की प्रॉब्लम क्या है कि बैक्टीरिया से जो प्रोडक्ट प्राप्त होते हैं तो उसमें क्योंकि बैक्टीरिया यूकैरियोट्स नहीं होकर प्रोकैरियोट है, तो उसमें पोस्ट ट्रांसक्रिप्शनल मॉडिफिकेशन मतलब कुछ प्रोटीन बनने के बाद में कुछ मॉडिफिकेशन होने की आवश्यकता होती है, वो नहीं हो पाते। तो इस प्रकार से इन एनिमल्स और बैक्टीरिया में कुछ ना कुछ प्रॉब्लम होती है, इसलिए प्लांट को काम में लिया जाता है as a bioreactor. The recombinant protein produced in transgenic plants include, अब कौन कौन से प्रोटीन्स बनाए जाते हैं transgenic plants के द्वारा, वो हैं antibodies, metabolites, catabolites, proteins and vaccines. कुछ उदाहरण हम ले लेते हैं इसके। देखिए, transgenic plants are also being produced to be used as bioreactor for synthesis of various type of chemicals. Chemicals मतलब ये तो बात हो गई प्रोटीन्स की, कुछ केमिकल्स भी बनाए जाते हैं transgenic plants के द्वारा। इसका मुख्य उदाहरण है जो केमिकल्स बनाए जाते हैं इसको हम कहते हैं मॉलिक्यूलर फार्मिंग। फार्मिंग आप जानते हैं कि क्या होता है, तो मॉलिक्यूलर फार्मिंग हो गया जिसमें हम transgenic plants के द्वारा केमिकल्स बना रहे हैं। इसका मुख्य उदाहरण है पॉलीहाइड्रोक्सी ब्यूटायरेट। पॉलीहाइड्रोक्सी ब्यूटायरेट एक पॉलिस्टर होता है जिसमें कि थर्मोप्लास्टिक प्रॉपर्टी मतलब ये हीट स्टेबल होता है और इसे हम ट्रांसजेनिक एराबिडोप्सिस के द्वारा बनाते हैं। तो ये इसका मुख्य उदाहरण है पीएचबी।
अब इसी प्रकार से transgenic plants बहुत सारे वैक्सीन्स बनाने में या बहुत से प्रोटीन्स बनाने में काम में लिए जाते हैं। जैसे एक मुख्य एग्जांपल है human serum albumin H S A. ये टमाटो तथा पोटैटो के प्लांट से हाँ, बहुत इजीली बनाया गया। आजकल तो ये हो गया है कि वैक्सीन्स भी प्लांट से बनाए जा रहे हैं कि आप अगर आलू खा लेंगे तो आपका वैक्सीनेशन हो जाएगा, ये चीज़ भी हो रही है। जैसे ट्रांसजेनिक टोबैको प्लांट बनाया गया है जो कि हेपेटाइटिस बी वायरस के के वैक्सीन की तरह कार्य करता है। तो इस प्रकार से हम देख रहे हैं कि transgenic plants के बहुत सारे एप्लीकेशंस हैं, लेकिन जिनको हमने मुख्य तीन कैटेगरी में बांटा था। आप कुछ एक एक दो दो एग्जांपल्स इन सबके याद कर लीजिए ताकि आपको आप समझा पाएँ कि transgenic plants की क्या एप्लीकेशन है। Golden rice, flavour saver tomato, BT cotton, ये तीनों आपको याद करने हैं क्योंकि ये एग्ज़ाम की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है। धन्यवाद।